दोस्तों, TAPOBHOOMI Classes पर मैं अवधेश भदौरिया आप सभी का स्वागत करता हूं। MP Patwari का एग्जाम एनालिसिस लेकर दोस्तों मैं आ गया हूं 25 मार्च की पहली शिफ्ट के जीएस और इंग्लिश के पूरे क्वेश्चन, जीएस के 20 क्वेश्चन और इंग्लिश के 24 प्रश्न हमारे पास हैं, जिनको आज इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। पिछले कुछ दिन से मैं एनालिसिस नहीं ला पा रहा था, एक्चुअली लाडली बहना योजना के फॉर्म भरे जा रहे हैं और उसमें मैं काफ़ी व्यस्त हूँ, इस वजह से कल 25 मार्च की पहली शिफ्ट के सारे क्वेश्चन दुर्गेश पांडे जी जो कि इंदौर से हैं, इन्होंने हमको लिखकर भेज दिए थे और बड़ा बेहतरीन राइटिंग में उन्होंने लिख के भेज दिए, तो मैंने उन सभी को यहाँ पर कंपाइल कर लिया है आपके लिए। और आज के प्रश्न या आगे आपका जब भी एग्जाम हो तब के प्रश्न आपके पास हो तो double eight two seven three two four five two five ये हमारा नया व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आप हमें जरूर भेजिएगा। तो हमने यहाँ पर डायरेक्ट ही दुर्गेश जी ने जैसा लिखा है वैसे के वैसे ही हमने यहाँ पर, अ, उन्हीं की राइटिंग में ले लिया है यहाँ पे सारे क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन अगर हम देखेंगे, पहला क्वेश्चन है डुमना एयरपोर्ट कहां पर है? तो देखो आपके एमपी में कुल 5 एयरपोर्ट हैं, जिनमें से 4 तो डोमेस्टिक हैं और एक आपका इंटरनेशनल है। ये जो डुमना वाला एयरपोर्ट है ना, ये जबलपुर में है, ये आपका एक घरेलू ड-, हवाई अड्डा है, यानी कि डोमेस्टिक है। 4 डोमेस्टिक हैं, ग्वालियर, खजुराहो, जबलपुर और भोपाल। इसमें जो जबलपुर वाला है उसको तो डुमना एयरपोर्ट बोलते हैं और जो भोपाल वाला है उसका नाम है राजा भोज हवाई अड्डा। ठीक है, ये दोनों आपको याद रखने हैं। अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा हमारा इंदौर में है, जिसका नाम है देवी अहिल्याबाई होलकर हवाई अड्डा, ये भी आपको याद रखना है। दूसरे प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न है राष्ट्रीय स्वास्थ्य सर्वेक्षण 2021 के हिसाब से मध्य प्रदेश की शिशु मृत्यु दर कितनी है? तो देखिए राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण है, ठीक है, एन एफ एच एस, ये जो पांचवा सर्वे हुआ है इसका, उसके अकॉर्डिंग हमारे मध्य प्रदेश की शिशु मृत्यु दर 41 है, अगर हम 0 से लेके 1 वर्ष के बच्चों के बीच में देखें तो। लेकिन अगर हम 0 से 5 वर्ष के बच्चों के बीच में देखें तो ये आंकड़ा 49 पर पहुंच जाता है। और ये दोनों ही आंकड़े अगर देखें भारत में सबसे ज़्यादा हैं, यानी कि ये काफ़ी सोचने वाली बात है। अगला प्रश्न है आपका, शिशुपाल का संबंध मध्य प्रदेश में कहाँ से है? तो शिशुपाल ये आपके कहाँ थे? ये शिशुपाल आपके महाभारत के टाइम पे थे, जिनका सिर श्री कृष्ण जी ने काटा था। ठीक है, ये चेदी राज्य के राजा थे, जिनकी राजधानी चंदेरी सुक्तिमती थी। ठीक है, आपको ये बताना है कि चेदी राज्य वर्तमान में किस जिले से संबंधित है। चौथा प्रश्न है कि किस राष्ट्रीय उद्यान को 2006-7 का सर्वश्रेष्ठ प्रबंधन अवार्ड मिला था? तो पन्ना राष्ट्रीय उद्यान जो है ना आपका, इसको 2007 में भारत सरकार द्वारा, भारत के जो पर्यटन मंत्रालय है उसके द्वारा सर्वश्रेष्ठ रखाव वाले राष्ट्रीय उद्यान के रूप में उत्कृष्टता का पुरस्कार दिया गया था। पांचवा प्रश्न है मध्य प्रदेश के सबसे दक्षिण में स्थित राष्ट्रीय उद्यान का नाम बताइए। तो सबसे दक्षिण में आपका पेंच राष्ट्रीय उद्यान है। ठीक है, यानी कि राष्ट्रीय उद्यान को आपको डिटेल में पढ़ना है, लोकेशन भी देखनी है। लीला जोशी को पद्मश्री कब मिला था? तो लीला जोशी जो है मध्य प्रदेश की ए, रहने वाली हैं, ये पेशे से एक डॉक्टर हैं और आदिवासी महिलाओं के बीच में अपने सामाजिक कार्य के लिए जानी जाती हैं। वर्ष 2020 में इनको पद्मश्री मिला था, तब ये बयासी वर्ष की थी।
मध्य प्रदेश में जितने भी पद्म पुरस्कार विजेता लोग हैं उनकी डिटेल आप जरूर पढ़ लो। अगला प्रश्न है, एकीकृत अपशिष्ट प्रबंधन के प्रकार कितने हैं? ये ऐसे लिखा है, लेकिन एक्चुअली में यहाँ प्रकार नहीं पूछे गए होंगे, यहाँ पर चरण पूछे गए होंगे कि उसके कितने चरण होते हैं, कितने स्टेप होते हैं। तो एकीकृत अपशिष्ट प्रबंधन के तीन चरण होते हैं जिनको थ्री आर के नाम से भी जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है? थ्री आर, ठीक है। पहला होता है जिसमें रिड्यूस, दूसरा होता है रीयूज और तीसरा होता है रिसाइकिल। देखो दोस्तों, ये जो अपशिष्ट प्रबंधन है ना, इसके आज कल की शिफ्ट में ही चार क्वेश्चन पूछे गए थे और हर शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं। ये सातवें के बाद आठवां, नौवां और ये जो सोलहवें नंबर का प्रश्न है ये भी इसी चैप्टर से पूछा गया है। तो मैं एक काम करने वाला हूं कि आज रात में आपको जैव पदार्थ और ये अपशिष्ट से रिलेटेड जो भी जितना भी मटेरियल है वो सारा पढ़ा दूंगा, तो आपके ये सारे क्वेश्चंस वहां से कवर हो जाएंगे, ठीक है। डायरेक्ट आ जाते हैं दसवें क्वेश्चन पे। दसवां क्वेश्चन है, अल निगाह सैन्य अभ्यास किन देशों के मध्य होता है? तो देखो भारत तो होगा ही एक कॉमन, क्योंकि ये मध्य प्रदेश की एग्जाम में पूछ रहे हैं, भारत और ओमान, इसका आंसर है भारत और ओमान, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका, मध्य प्रदेश के हटा में निर्मित महल किस श्रेणी के निर्मित हैं? यानी कि जो हटा में महल है ना वो किस श्रेणी शैली में बनाया गया? तो जो हटा है ना ये आपका दमोह में है, ठीक है। कहाँ पर है ये? आपका दमोह में है। और वहां पर गोंड राजा थे हट्टे शाह, उन्होंने ये शहर बनवाया था हटा, ठीक है, जिसको उपकाशी के नाम से भी जाना जाता है। हटा को उपकाशी भी कहते हैं। यहाँ पर एक रंग महल है जो कि काफ़ी फेमस है, उसी की शैली पूछी गई होगी। मैंने एक लेख पढ़ा था, उसमें वहाँ पर शैली के आगे ही मिसप्रिंट आ गया था, तो हमें शैली मिल नहीं पाई कि किस शैली में निर्मित है। किसी को पता है तो कमेंट में बता देना। अगला प्रश्न है आपका, कितनी देर तक हाथ धोना अनिवार्य है? ठीक है, तो देखो इसका जवाब अब हर जगह अलग-अलग हो सकता है, लेकिन हम चलते हैं इंटरनेशनल पैमानों पर। तो internationally global hand washing day मनाया जाता है 15 अक्टूबर को, और उस दिन जो गाइडलाइन आती है उसकी गाइडलाइन में लिखा रहा, लिखा रहता है कि हाथों को पानी से पहले गीला करें, फिर साबुन लगाने के बाद 20 सेकंड तक हाथों के नाखूनों, हथेलियों के सभी पोर्स कोनों को अच्छी तरीके से रगड़ें। इस तरीके से लगभग 40 सेकंड लगते हैं पूरे हाथ धोने में, लेकिन हाथ को साबुन रगड़ने के टाइम को मैन माना जाएगा, तो 20 सेकंड आप उत्तर लगा दीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है, और संविधान संशोधन को लेकर यहाँ पर चार ऑप्शन दिए थे, ठीक है। तो देखो संविधान संशोधन की जो प्रक्रिया है इसको लेकर अगर हम देखें, ये अनुच्छेद 368 से संबंधित है और अनुच्छेद 368 से बहुत प्रश्न आ रहे हैं, हर शिफ्ट में मुझे को देखने को मिल रहे हैं। इसके भी भाग 20 में आपका जो भाग 20 है उसमें संविधान संशोधन की प्रक्रिया बताई गई है, ठीक है। भारत का संविधान कुल तीन प्रक्रियाओं के प्रक्रियाओं के तहत आपका बदलता है, जिसमें से दो प्रक्रियाएं 368 के अंतर्गत है। इन सभी को आप डिटेल में पढ़ लेना, क्योंकि इनसे प्रश्न आ रहे हैं, क्योंकि उनको समझाएंगे तो उसके लिए 15 मिनट चाहिए कम से कम।
चौदहवां प्रश्न है, उच्च तापमान वाले क्षेत्र को किस प्रकार के, उच्च तापमान वाले क्षेत्र की जलवायु को किस प्रकार के अंतर्गत आती है? तो ये आपकी उष्ण उष्ण जलवायु उसको बोला जाता है, उष्ण जलवायु या उष्णकटिबंधीय जलवायु, ठीक है। शीतोष्ण, उपोष्ण वगैरह वगैरह जो जो भी प्रकार होते हैं जलवायु के वो भी आप पढ़ लेना। फ्रांसिस बाल्सन को किस गवर्नर जनरल के उपचार के लिए बुलाया गया था? तो ये बाल्सन नहीं है, फ्रांसिस बुकानन है, बुकानन, ठीक है, बुकानन है। ये क्या थे? डॉक्टर साहब थे, ये बंगाल में बुलाए गए थे गवर्नर जनरल वेलेजली, वेलेजली जो थे ना, वेलेजली, उनके उपचार के लिए बुलाए गए थे। उनका उन्होंने उपचार किया, फिर इनको कुछ पद भी दे दिए गए यहाँ सरकार में। इन्होंने कोलकाता में अपने प्रवास के दौरान एक चिड़ियाघर की स्थापना की थी जिसका नाम है कलकत्ता अलीपुर चिड़ियाघर, ठीक है, वो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। अगला ये रात में हम ये इस चैप्टर को ख़त्म करा ही देंगे। अगला है बिना मीनार की मस्जिद मध्य मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? तो बिना मीनार की जो मस्जिद है वो है आपकी जामा मस्जिद। जामा मस्जिद आपकी कहाँ पर है? भोपाल में है। कहाँ पर स्थित है? तो यही पूछा है, तो भोपाल, ठीक है, या चंदेरी, सॉरी चंदेरी, ये भोपाल वाली जामा मस्जिद नहीं, चंदेरी की जो जामा मस्जिद है, चंदेरी की जामा मस्जिद जो है वो आपकी बिना मीनार की है। यहाँ पर तीन संग संगमरमर के गुंबद हैं, गुंबद गोल गोल होते हैं, वो गुंबद होते हैं, वो तीन बने हुए हैं, लेकिन अन्य मस्जिदों की तरह मीनार नहीं खड़ी है यहाँ पे। अगला प्रश्न है, सेल की स्थापना कब हुई? तो जो सेल की स्थापना है वो चौबीस जनवरी, चौबीस जनवरी उन्नीस सौ तिहत्तर को हुई थी। अगला प्रश्न है, किस योजना को क्योटो प्रोटोकॉल की सीडीएम तकनीक को ध्यान में रखकर लॉन्च किया गया? देखो, जो भी पर्यावरण से संबंधित इंटरनेशनली प्रोटोकॉल है उन पर बहुत प्रश्न आ रहे हैं, क्योटो प्रोटोकॉल के डिटेल से बहुत आ रहे हैं। इतने डिटेल से पूछा गया कि मुझे एक बार में गूगल सर्च पे इसका आंसर नहीं मिला, बस मुझे ये मिल गया कि सीडीएम टेक्निक क्या होती है, उसका फुल फॉर्म मिल गया कि सीडीएम में सी की जगह होता है क्लीन, डी की जगह होता है डेवलपमेंट और आपका एम की जगह होता है मैकेनिज्म, ठीक है। और ये किस, इसको ध्यान में रख के कौन सी योजना बनाई गई है भारत सरकार द्वारा या मध्य प्रदेश सरकार द्वारा, ये नहीं मालूम है, आपको पता हो तो कमेंट में बताना। अगला है, सिंगापुर में आयोजित उन्नीसवीं शांगरी ला डायलॉग प्रत्येक कितने वर्षों में आयोजित होती है? तो ये दो साल में आयोजित की जाती है, प्रत्येक दो साल में। अभी 2000 जून 2022 में हुई थी, ठीक है। अब आते हैं हम यहाँ पर इंग्लिश के। इंग्लिश के देखिए, अगर हम देखें नरेशन के आपके सात क्वेश्चन आए, कितने आए आपके नरेशन के क्वेश्चन? सात क्वेश्चन है और एक्टिव पैसिव वॉइस के दो क्वेश्चन है। नरेशन मैंने दो वीडियो में करा दिया है, कहीं पे भी वहाँ से बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा, उसको ध्यान से देख लेना। एक्टिव पैसिव वॉइस भी एक आधा घंटे की वीडियो है, उससे बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के चार क्वेश्चन आ रहे हैं, मैंने दस वीडियो बनाए थे top fifty rules of error detection, उनमें से ये आपका कवर हो जाएगा सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट और फिल करेक्ट अप्रोप्रिएट वर्ड, ये भी आ जाएंगे जिसके दो क्वेश्चन आए हैं। पैराजम्बल के दो क्वेश्चन आए हैं। करेक्ट स्पेल्ड में पूछा गया था पोजीशन, ठीक है, चार ऑप्शन होंगे जिनमें तीन की स्पेलिंग गलत लिखी थी, एक की स्पेलिंग सही थी, वो वर्ड था आपका पोजीशन। मिस स्पेल्ड में चार ऑप्शन दिए गए होंगे आपको, और उसमें से तीन की स्पेलिंग सही लिखी थी, एक की गलत लिखी थी, तो डिस्क्राइब की गलत लिखी थी और ये वाली स्पेलिंग लिखी थी, डिस्क्राइब की ये सही स्पेलिंग होती है और ये वाली लिखी थी, ई की जगह आई कर दिया था। एंटोनम्स में फेंट हार्ट और कॉपियस की के एंटोनम्स पूछे गए थे। इडियम्स में तीन idioms I, cat and dog life, off the cuff and call it a day. तो ये आपका पूरा एनालिसिस था। अगर आपके पास आज के प्रश्न हैं तो आप दो नंबर हैं, पहला नंबर जो आप लोगों के पास सेव होगा मेरा वो ये है, इस नंबर पर आप हमको व्हाट्सएप के माध्यम से सवाल भेज सकते हैं, और दूसरा ये नंबर है, इस नंबर पर भी आप हमें व्हाट्सएप के माध्यम से सवाल भेज सकते हैं। धन्यवाद, जय माता दी, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।